नमस्कार मेरी यूट्यूब फैमिली, ये देखिए आज बनने जा रही है dahi masala bhindi मेरे किचन में। Indic Kitchen को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली रेसिपीज़ भी मिलें। मज़ेदार सा तड़का लग गया है और ये तैयार हो गई है dahi bhindi। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए देखिए bhindi को हमने ना एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इस तरह से देखिए इसकी साइज़ आप देख पा रहे हैं, ये साइज़ में bhindi कट जानी है। और उसके बाद हमने कढ़ाई में तेल लेना है। तो तेल हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे क्योंकि bhindi को हमको डीप फ्राई करना है। और तेल गरम हो जाए तो हम लोग इसमें अपनी भिंडियों को डाल देंगे। और bhindi को लगातार चलाते हुए ना ये जो आपस में चिपके रहते हैं ये भी निकल जाएंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। और उसके बाद इनको एकदम डीप फ्राई करते हुए हम लोगों को गोल्डन कर लेना है। आप देख पा रहे हैं ये कलर, ये टेक्सचर, तो ये हमारी bhindi भुन गई है। अब इन्हें हम लोग ना एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए इतने ही हमको भूनना है, मतलब इस तरह का कलर आना है bhindi का। तो अब हम लोग इनको धीरे धीरे करके निकाल लेंगे, स्ट्रेन आउट करते हुए इन्हें अलग निकाल लेना है। और उसके बाद हम लोग एक और दूसरी कढ़ाई लेंगे क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा है इसमें, तो दूसरी कढ़ाई ले लेंगे। देखिए bhindi हमारी भुन चुकी है बहुत अच्छी सी। और ये है प्याज और धनिया पत्ती और हरी मिर्च, ये चॉप कर लिया है हमने। और दो चम्मच तेल लेके हम लोग इसमें ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा थोड़ा सा चटक जाए, थोड़ा सा भुन जाए तो अब हम इसमें लाल हरी मिर्च और प्याज डाल देंगे और इनको भी थोड़ा भून लेना है अच्छे से। तो धीरे धीरे करके इनको भी हमको भून लेना है। अब जब ये भुन जाएं तो हम लोग क्या करेंगे ना कि उसमें कुछ मसाले मिलाएंगे। तो पहले तो मैं हींग मिला दूंगी, ये आधा चम्मच लगभग हींग है। नमक डाल दिया है, हल्दी और जो बेसिक मसाले हमारे होते हैं धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, ये सारी चीज़ें डाल के इनको हम लोगों को अच्छे से भून लेना है। कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल दिया है और इनको भी हमको भून लेना है बढ़िया से। तो मसाले हमारे जब भुन जाएं तो बहुत जल्दी भुन जाते हैं, इसमें टाइम नहीं लगता है। मसाले भूल जाए भुन जाएं तो हम लोग एक दही को देखिए फेंट के रखे हुए हैं। दही को काफ़ी थिक मिक्सचर है और एकदम फ्रेश कर्ड है, तो ये दही भी हम लोग इसमें मिला देंगे। और फ्लेम लो कर लीजिएगा क्योंकि नहीं तो दही बहुत जल्दी फट जाता है। तो इस तरह से मिलाते हुए दही को हमको कंटिन्यूअस चलाते रहिए और थोड़ा उबाल आ जाए, एक उबाल आने के बाद हम लोग इसमें अपनी bhindi मिला देंगे।
तो लगातार चलाते रहना है, ये देखिए। और बहुत ही अच्छा मिक्सचर एक ये बन के तैयार होता है। आप bhindi की ग्रेवी कह लें, मसाले मसालेदार ग्रेवी या मिक्सचर जो भी कह लें। तो ये देखिए हमारी बन के एकदम तैयार है। बस इतना ही हम लोगों को चाहिए, क्योंकि bhindi इसको थोड़ा एब्जॉर्ब भी करता है पानी को। तो देखिए bhindi हमने मिला दी है और इसे लगातार हम लोग थोड़ा सा चलाते हुए फिर इसको ढक्कन ढक के रख देंगे, ताकि ना ये भीतर तक ग्रेवी जो है एब्जॉर्ब हो जाए bhindi के साथ। अब इसमें हम लोग मिला देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती। ये हो गई है bhindi हमारी। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और धनिया पत्ती मिला देने के बाद ये तैयार है bhindi. बस अब इसमें हम लोग फाइनली एक अच्छा सा तड़का लगा देंगे। तो तड़का, बेसिक तड़का जो होता है वही सरसों और करी पत्ते के साथ, लाल मिर्च के साथ हम लोग तड़का लगा देंगे। बहुत ही मज़ेदार बनती है। आप इसे रोटी के साथ खाएं या चावल के साथ खाएं, मज़ेदार होता है ये। तो ज़रूर बनाइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए Indic Kitchen को, और मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ। तब तक thanks for watching.